क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय?
KseKoshish।
हेलो मेरे clas11 के दोस्तों, गुड न्यूज़ फॉर यू। आपके जो कॉमर्स का सिलेबस है, इतना लंबा सिलेबस, हम इसके लास्ट चैप्टर पे पहुंच गए हैं। लेकिन ये जो लास्ट चैप्टर है ना, बहुत बड़ा सा चैप्टर है और इसको इजी करने के लिए, आपको जल्दी जल्दी समझने के लिए मैंने इसे पांच हिस्सों में बांटा है। इसको जरा देख लो। और आज हम देखेंगे number one, these are bite size chapters. छोटे छोटे करके करेंगे, आप फटाफट समझ जाओगे, आपके लिए भी आसान होगा, है ना। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले कि व्हाट इज International Business, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है क्या चीज़। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय वो है जो हम एक देश दूसरे देश के साथ करता है या एक देश की कंपनी दूसरे देशों के कंपनी के साथ करते हैं। डोमेस्टिक बिजनेस मतलब हम अपने देश के अंदर, देश के सरहद के अंदर हम जो बिजनेस करते हैं एक दूसरे के साथ, दैट इज डोमेस्टिक। और देश के सरहद के बाहर जो करते हैं दैट इज इंटरनेशनल। तो International Business किन चीज़ों में होती है? International Business केवल, अ, प्रोडक्ट्स में नहीं होता, जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं केवल इनमें नहीं होता, ये सेवाओं में भी होते हैं। किस टाइप के सेवा, कुछ आपको दिखाती हूँ। One, two, three, four, five, six and seven. केवल सेवा ही नहीं, और भी चीज़ें होती हैं जो इंटरनेशनल ट्रेड में एक्सचेंज होती हैं। नंबर वन इज कैपिटल या पूंजी। Number two is intellectual property, बौद्धिक संपत्ति अधिकार, ये भी, आ, इस बौद्धिक संपत्ति का भी एक्सचेंज होता है। Technology, इसका भी एक्सचेंज होता है। और एक्सचेंज होता है manpower, ह्यूमन रिसोर्स, मानव संसाधन का। अब अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय क्यों होता है, लोग क्यों करते हैं? लोग, अ, अंतर्देशीय व्यवसाय जो डोमेस्टिक बिजनेस है उससे सेटिस्फाइड क्यों नहीं रहते? देखो, कोई भी बिजनेस क्या चाहता है कि मुझे बढ़िया से बढ़िया प्रोडक्ट मिले कम से कम प्राइस पर, ताकि मैं कस्टमर को बहुत अच्छी तरह दे सकूं। अब बढ़िया से बढ़िया हमारे देश में शायद ना ही बनता हो, कम प्राइस पे हमारे देश में शायद ना ही बनता हो, कहीं और बन रहा है तो वहाँ से मंगवा लो ना, या हमारे देश में बन रहा है कोई और देश नहीं बना पाता, वो हमारे देश से मंगवा लेते हैं। इसलिए International Business होता है। ना बनने के भी कुछ कारण होते हैं। एक जो बहुत बड़ा कारण है कि रॉ मटेरियल ही नहीं है तो बनाना तो मुश्किल हो जाता है वहाँ पे, या Technology का अभाव है, या ट्रेंड manpower की अभाव है, कितनी सारी चीज़ें हो सकती हैं। कई बार पॉलिटिकल भी हो जाता है, एनवायरनमेंटल हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखो, बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई तमिलनाडु में, तमिलनाडु में जितना प्याज का क्रॉप था सारा ख़त्म हो गया। अब प्याज नहीं होगा मार्केट में तो, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। इसलिए सरकार बाहर से प्याज मंगवाना पड़ता है सरकार को, ताकि लोगों के पास टाइमली प्याज पहुंचे, टमाटर टाइमली पहुंचे। ये दो चीज़ें तो आपने रिसेंटली भी देखा होगा, इसका कोई प्रॉब्लम हुआ था। कुछ पॉलिटिकल कारण भी होते हैं। आप एग्जाम्पल देख लो, यूक्रेन में युद्ध चल रहा है। Ukraine is known as the grain bowl of Europe. Ukraine में जितना अनाज पैदा होता है ना, उससे पूरी यूरोप, अफ्रीका के देशों में भी वो अनाज जाता है। अब युद्ध चल रहा है, रशिया ने ब्लॉकेड कर दिया, ग्रेन निकले तो निकले कैसे, तो सारे यूरोप में तो हाहाकार, अफ्रीका के देश में हाहाकार कैसे होगा। तो यहाँ से इंडिया से बहुत सारा ग्रेन एक्सपोर्ट होने लगा।
इस हद तक कि सरकार को बीच में आकर कहना पड़ा कि इतना भी ग्रेन मत एक्सपोर्ट करो, इतना भी निर्यात मत करो कि अपने देश के लिए कुछ ना बचे। तो राजनीतिक कारण आप समझ गए ना। और कुछ होते हैं ज्योग्राफिकल रीजंस। आपके ज्योग्राफिकल लोकेशन ही ऐसी है कि कुछ चीज़ें आप बना नहीं बना सकते तो उसको बाहर से आपको मंगवाना पड़ेगा। तो डोमेस्टिक बिजनेस और International Business एक का छोटा सा कंपैरिजन कर ले, you will get greater clarity if you do this, आपका और भी स्पष्ट हो जाएगा। तो करते हैं इसको। नंबर वन चीज़ जो है कि आप जो क्रेता हैं और जो विक्रेता हैं, जो सेलर एंड बायर, ये दो अलग-अलग देश के लोग हैं, अलग-अलग देश की कंपनी है, इनकी भाषा अलग है, इनकी कल्चर अलग है, इनका सोचने का तरीका अलग है, बिजनेस करने का तरीका अलग है। तो यहाँ थोड़ी सी गैप तो आ जाती है ना। अपने देश के अंदर जब हम बिजनेस करते हैं ये सारी इश्यूज कम होती हैं। एक और चीज़ आप सोचो कि और जो शेयर होल्डर्स हैं, जैसे दो, दोनों कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं, जो आपूर्तिकर्ता सप्लायर्स जो हैं, जो जनरल पब्लिक हैं, कस्टमर्स हैं, ये सारे लोग तो कर्मचारी हैं, ये सारे लोग अलग-अलग कल्चर के हैं, दो अलग-अलग कल्चर के हैं, वहाँ भी एक गैप आने की, अ, पोजीशन होती है। तीसरे नंबर पर कस्टमर भी तो दो अलग-अलग देश के हैं। जब सपोज आप गाड़ी बना रहे हो तो अगर आप इंडिया में गाड़ी बना रहे हो, इंडिया में बेचोगे तो आपकी ड्राइव किस साइड पे होगी? राइट हैंड साइड पे। और वही गाड़ी अगर आप यूरोप में बेचोगे तो आपको ड्राइव कहाँ देना पड़ेगा? लेफ्ट हैंड साइड पे। तो कस्टमर के मुताबिक भी प्रोडक्ट्स को, सेवाओं को चेंज करना पड़ता है। एक और इशू होती है और वो है कि मोबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज, संसाधनों की गतिशीलता। अपने देश के अंदर आप फटाफट भेज दो, चाहे आप मनी भेज रहे हो, चाहे आप सामान भेज रहे हो, फटाफट भेज सकते हो। इंटरनेशनल बाउंड्रीज क्रॉस करने में थोड़ा टाइम लगता है। साथ ही साथ याद रखना, कुछ ऐसे देश हैं ना जो नहीं चाहते कि दूसरे देश से प्रोडक्ट्स आए, वहाँ पे बेचना भी एक मुश्किल हो जाता है। अलग-अलग देश में बिजनेस के रूल्स भी अलग होते हैं। हमारे इंडिया में हम जो रूल्स फॉलो कर रहे हैं, यही बिजनेस हम अगर अफ्रीका के किसी देश, यूरोप के किसी देश में करने जा रहे हैं तो वहाँ हमें उनके रूल्स जानना ज़रूरी है, उनके रूल के मुताबिक हमें बिजनेस करना पड़ेगा। इंडिया के अंदर तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी ना, एक ही समय होगा सारा सब कुछ। और सबसे बड़ा जो इशू है वो है कि, अ, मनी का डिफरेंस, मुद्रा का डिफरेंस। यानी कि अगर आप इंडिया में रुपीज़ में कर रहे हो और आप यूएसए में करोगे तो आपको डॉलर्स में करना पड़ेगा। रुपी और डॉलर का एक्सचेंज रेट, ये जो विनिमय रेट है, ये इसमें तो काफ़ी फ़र्क आता है। या जैसे एक डॉलर में आज की तारीख में 83 रुपीज़ है, पर कल की तारीख में ये कुछ और हो सकता है, परसों की तारीख में कुछ और हो सकता है। तो ये रेट जो फ्लक्चुएट करती रहती है, इससे आप कैसे आपको पता चलेगा कि आपकी इनवॉइसिंग किस अमाउंट की होगी, आपकी जो, अ, रिस्क होगी, आप जो इंश्योरेंस लोगे वो किस अमाउंट में, इसमें थोड़ी कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं। हमारा अगला पॉइंट जो है वो है कि ये International Business किस किस एरियाज़ में होता है। सबसे पहला जो कॉमन एरिया है वो है प्रोडक्ट्स का, मूर्त tangible products, goods and products का। सेकंड एरिया जो है वो इंटेंजिबल सर्विसेज के एरियाज। सर्विसेज कितने प्रकार के हैं एक बार फिर से देख लो।
थर्ड नंबर पे इस पे आप ज़रा ध्यान से देखो, जिसको हम कहेंगे फ्रेंचाइजिंग और लाइसेंसिंग। लाइसेंसिंग क्या होता है कि अगर किसी देश में आपको मैन्युफैक्चर नहीं करने दे रहे हैं तो आप वहाँ के किसी मैन्युफैक्चरर के साथ बात कर लीजिए, वो आपका, आपके आपके कंपनी से एक लाइसेंस ले लेंगे। तो यानी कि वो आपको कुछ पैसे देंगे, हर साल कोई फ़ीस, कोई रॉयल्टी देंगे और उसके बदले में वो आपकी प्रोडक्ट वहाँ पे मैन्युफैक्चर करेंगे। इसको कहते हैं लाइसेंसिंग। और फ्रेंचाइजिंग जो जैसे लाइसेंसिंग है प्रोडक्ट्स के लिए, वैसे फ्रेंचाइजिंग होती है सेवाओं के लिए। International Business का चौथा area, fourth area, which is foreign direct investment. ये क्या चीज़ है? आप, आपके पास जो मुद्राएं हैं, जो कोष है, जो धन है, इसको आप विदेश में लगाना चाहते हैं तो दो तरीके से, एक होता है प्रत्यक्ष और एक है अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष कैसे होगा कि आपने वहाँ जाकर एक पूरी कंपनी खरीद ली या आपने ज़मीन खरीदा, परमिशन लिया, प्लांट लगाया, तो ये आपके, आपके कंपनी की एक हंड्रेड परसेंट सब्सिडियरी, आपकी कंपनी की हंड्रेड परसेंट सहकारी कंपनी बन गई जहां आप मैन्युफैक्चर कर सकते हो। पर इसका खर्चा बहुत आता है। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि वहाँ किसी लोकल बंदे के साथ, किसी लोकल मैन्युफैक्चरर के साथ वो एक जॉइंट वेंचर स्टार्ट कर देते हैं, दोनों उसमें लगाते हैं और मैन्युफैक्चर करते हैं। और तीसरा तरीका है, वहाँ के किसी कंपनी के साथ वो टाई अप कर लेते हैं और उनको अपना फैसिलिटीज़ बढ़ाने का, नए नए मशीन खरीदने का, नई Technology देने का भार आप देते हैं, वहाँ आप निवेश करते हैं। इसके बदले में आपको क्या मिलेगा? जो प्रोडक्शन होगा, जो सेल होगी, उसका हिस्सा आपको ज़रूर मिलेगा। और जो दूसरा तरीका है जिसको हम कहते हैं पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, कि वहाँ एक रनिंग कंपनी है, उसके शेयर्स हैं, आपने उसके शेयर्स खरीद लिए, शेयर्स पे आपको हर साल डिविडेंड मिलता रहेगा, उस पर आप डायरेक्ट ऑपरेशंस में उसमें नहीं जाएंगे। चलो अब हम देखते हैं इसके लाभ क्या हैं, International Business से बेनिफिट्स क्या मिलती हैं। तो इसको हम दो हिस्सों में देखेंगे, एक होगा किसी देश के लिए और एक होगा किसी कंपनी के लिए। पहले देश से शुरू करते हैं। सबसे बड़ी लाभ ये है कि हम एक्सपोर्ट करने से फॉरेन एक्सचेंज अर्न करते हैं, डॉलर्स में हमारी कमाई होती है, जो किसी देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हमें तेल खरीदना पड़ता है बाहर से, फर्टिलाइज़र खरीदना पड़ता है, फार्मास्यूटिकल दवाइयों की कोई जो इंग्रेडिएंट होती है, स्पेशल मॉलिक्यूल्स होते हैं, इसको खरीदना पड़ता है, कई बार Technology खरीदना पड़ता है। इस सब के लिए तो डॉलर की ज़रूरत है। तो एक्सपोर्ट करके जो डॉलर आते हैं उससे हम ये सारी चीज़ें इंपोर्ट कर सकते हैं। International Business का एक और बड़ा फ़ायदा है कि हमारे देश में जो रिसोर्सेज हैं, हमारे देश के अंदर वो बैठी हुई है, कोई काम पे नहीं लग रहा, वो रिसोर्स तो हमारे लिए बेकार हो रहा है। उस रिसोर्स को अगर हम International Business में लगाते हैं तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। International Business से लोगों की नौकरियां बढ़ती हैं, लोगों की जीवन स्तर बढ़ता है, देश का एक विकास होने लगता है। तो इन सब कारणों के लिए कोई देश चाहता है कि हम International Business में रहें। और कंपनी के लिए क्या फ़ायदा है?
कंपनी के लिए सबसे बड़ा फ़ायदा है कि वो घरेलू व्यवसाय में सीमित नहीं होकर वो विश्व भर में फैल सकते हैं, नंबर वन। नंबर टू, उनकी जो संसाधन है उसको वो फुल यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। शायद डोमेस्टिक बिजनेस में उतना काम नहीं कर पा रहे थे, पर इंटरनेशनल में तो पूरी फुल हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन हो जाती है। नंबर थ्री, पूरी कंपनी की डेवलपमेंट होती है, ग्रोथ होती है कंपनी की। और नंबर फोर, कभी-कभी ना डोमेस्टिक मार्केट में स्टैग्नेशन हो जाता है, डोमेस्टिक मार्केट बढ़ ही नहीं रहा, तो आपका बिजनेस कैसे बढ़ेगा? आप इंटरनेशनल बिजनेस में जाओ तो आपका बढ़ता जाएगा बिजनेस का स्कोप। एंड फाइनल जो है, अगर डोमेस्टिक एरिया में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन में यहाँ मारामारी नहीं करके आप इंटरनेशनल एरिया में निकल जाओ तो आपके लिए भी फ़ायदा है। तो मेरे दोस्तों, ये था हमारा पहला मॉड्यूल, ठीक है ना। मैंने बोला था आपको बाइट साइज पीस देंगे ताकि आप इसको आराम से समझ सको, आराम से इसको इंटरनलाइज कर सको। ये रहा आपका सारांश। और सारांश पढ़ते वक्त याद रखना, जैसे मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं, आप भी एग्जाम्पल के साथ आंसर लिखला तब आपको बढ़िया नंबर मिलेंगे। Thanks for watching.
क से कोशिश।